जय हिंद साथियों। साथियों आज के इस वीडियो में हमने लिया है ज्योग्राफी का सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक भारत की नदियां। टॉप 56 प्रश्न हमने इस वीडियो में लिया है, तो आप इस वीडियो को अंत तक देखिएगा। हमने उन्हीं प्रश्नों को इस वीडियो में लिया है जो आज के समय में आपके एग्जाम में सबसे ज़्यादा पूछे जा रहे हैं, तो इस वीडियो को आप अंत तक देखिएगा। ये वीडियो आपके सभी गवर्नमेंट एग्जाम के लिए इंपॉर्टेंट है। तो चलिए दोस्तों आज के इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो हमारा पहला क्वेश्चन है, तिब्बत में बहने वाली नदी सांगपो निम्नलिखित में से किससे होकर भारत में प्रवेश करती हैं? तो सांगपो नदी दोस्तों ब्रह्मपुत्र नदी को कहते हैं। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो नदी कहा जाता है। ब्रह्मपुत्र नदी को तिब्बत में सांगपो नदी कहते हैं और ये अरुणाचल प्रदेश से भारत में प्रवेश करती है। अरुणाचल प्रदेश से सांगपो नदी भारत में प्रवेश करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिंधु नदी की लंबाई उतनी है जितनी कि ब्रह्मपुत्र की, तो ये लंबाई कितनी है? उनतीस सौ किलोमीटर है दोस्तों। सिंधु नदी की जो कुल लंबाई है उनतीस सौ किलोमीटर है और ब्रह्मपुत्र की लंबाई भी लगभग उनतीस सौ किलोमीटर है। अगला क्वेश्चन है, विश्व का सबसे बड़ा नदी द्वीप माजुली द्वीप का निर्माण करने वाली नदी कौन सी है? तो माजुली द्वीप का निर्माण कौन सी नदी करती है? ब्रह्मपुत्र नदी करती है दोस्तों। ब्रह्मपुत्र नदी माजुली द्वीप का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तिब्बत में मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? मानसरोवर झील के पास किस नदी का उद्गम स्रोत स्थित है? तो सिंधु, सतलुज नदी और इसके अलावा ब्रह्मपुत्र नदी हैं जिनका उद्गम होता है मानसरोवर झील से। तो राइट आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी हो जाएगा। इनमें से सभी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है? तो दक्षिण से यानी कि साउथ से नॉर्थ की ओर कौन सी नदी है जो प्रवाहित होती है? बेतवा नदी है दोस्तों, बेतवा नदी है जो दक्षिण से उत्तर की ओर प्रवाहित होती है, बेतवा नदी है। अगला क्वेश्चन है, कौन सी नदी भेड़ा घाट के समीप कपिलधारा जलप्रपात का निर्माण करती है? तो कपिलधारा जलप्रपात का निर्माण कौन सी नदी करती है? नर्मदा नदी करती है। नर्मदा नदी जो है, नर्मदा रिवर जो है, ये कपिलधारा जलप्रपात का निर्माण करती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी ज्वरंत मुख का निर्माण करती है? ज्वरंत मुख का निर्माण कौन सी नदी करती है? ज्वरंत मुख का निर्माण करती है दोस्तों नर्मदा नदी। नर्मदा नदी जो है ये ज्वरंत मुख का निर्माण करती है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है कि प्रायद्वीपीय भारत की निम्न नदियों में से कौन शेष तीन विशिष्ट रूप से भिन्न है? तो नर्मदा नदी है जो भिन्न है दोस्तों। नर्मदा नदी एकमात्र नदी है जो ज्वरंत मुख का निर्माण करती है, ज्वरंत मुख का निर्माण करती है नर्मदा नदी। इसके अलावा जो कावेरी, कृष्णा और गोदावरी नदी हैं ये ज्वरंत मुख का निर्माण कर, नहीं करती हैं। तो नर्मदा नदी जो है ये भिन्न नदी हो जाएगी इन तीन नदियों में से।
अगला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी एसोरी नहीं बनाती हैं? तो एसोरी कौन सी नदी नहीं बनाती हैं? महानदी नहीं बनाती है दोस्तों। महानदी जो है ये डेल्टा का निर्माण करती हैं, ये एसोरी का निर्माण नहीं करती हैं। एसोरी का निर्माण करती हैं नर्मदा, तापी और मांडवी। नर्मदा, तापी, मांडवी नदियाँ जो हैं ये एसोरी का निर्माण करती हैं, लेकिन महानदी जो है ये डेल्टा का निर्माण करती हैं। भारत की निम्न नदियों में से कौन सी डेल्टा नहीं बनाती हैं? तो कौन सी नदी है जो डेल्टा नहीं बनाती हैं? तो आप अभी पढ़ चुके हैं, ताप्ती नदी है जो डेल्टा नहीं बनाती हैं। ये क्या बनाती हैं? ये एसोरी बनाती हैं। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन भूमि बंधित नदी है? तो भूमि बंधित नदी कौन सी है? लूनी नदी है दोस्तों। लूनी नदी जो है ये भूमि बंधित नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मानस नदी किसकी, किस नदी की उपनदी है? मानस नदी जो है ये किस नदी की उपनदी है? ब्रह्मपुत्र नदी की उपनदी है दोस्तों। ब्रह्मपुत्र नदी की उपनदी है मानस नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे ऊंची ज्वारीय ज्वार भित्ति वाली नदी कौन सी है? सबसे ऊंची ज्वारीय ज्वार भित्ति वाली नदी कौन सी है भारत की? हुगली नदी है जो कि कोलकाता में स्थित है, पश्चिम बंगाल में स्थित है हुगली नदी, और ये भारत की सबसे ऊंची ज्वारीय ज्वार भित्ति वाली नदी है और ये कोलकाता में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, नदियों को जोड़ने की योजना का प्रस्ताव किसके शासनकाल में रखा गया था? राजंग सरकार में रखा गया था दोस्तों। राजंग सरकार के द्वारा नदियों को जोड़ने की योजना का प्रस्ताव रखा गया था। राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, निम्नलिखित नदियों में से कौन अपने मार्ग को परिवर्तित करने के लिए कुख्यात है? तो कोसी नदी है जो कुख्यात है। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। बिहार का शोक कहते हैं कोसी नदी को। और क्यों कहा जाता है? क्योंकि कोसी नदी जो है ये बिहार में सबसे ज़्यादा तबाही मचाती है। अगला क्वेश्चन, भारत में सबसे बड़ा नदी मुख किस नदी के मुख पर स्थित है? हुगली नदी के मुख पर स्थित है। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, पंजाब के निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण नदी कौन सी है? सिंध नदी है दोस्तों। पंजाब के निर्माण में सबसे महत्वपूर्ण नदी है सिंध नदी। और पंजाब राज्य में दोस्तों पांच नदियां हैं। पंजाब राज्य में पांच नदियां हैं जिनमें सिंध, सतलुज, सतलुज, ब्यास, झेलम और रावी नदी हैं। और इन्हीं पांच नदियों की वजह से पंजाब राज्य को पांच नदियों की भूमि कहा जाता है। पांच नदियों की भूमि किसे कहते हैं अगर पूछा जाए तो पांच नदियों की भूमि कहा जाता है पंजाब राज्य को। पंजाब राज्य को पांच नदियों की भूमि कहा जाता है इन्हीं पांच नदियों की वजह से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी विंध्य तथा सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के मध्य से होकर गुजरती है? तो कौन सी नदी है जो गुजरती है? नर्मदा नदी है दोस्तों। नर्मदा नदी है जो गुजरती है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर में गिरती है? अरब सागर में कौन सी नदी गिरती है? माही नदी है जो अरब सागर में गिरती है, माही नदी। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है गोदावरी नदी। गोदावरी नदी जो है ये प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमरकंटक में कौन सी नदी का उद्गम होता है? तो नर्मदा नदी का उद्गम अमरकंटक से होता है। नर्मदा नदी का उद्गम अमरकंटक से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से कौन सी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है? तो आप अभी पढ़ चुके हैं, बिहार का शोक कहते हैं कोसी नदी को। कोसी नदी को बिहार का शोक कहा जाता है। अगला क्वेश्चन, निम्न में से कौन कौन सी नदी हिमालय से परे की नदी है? तो हिमालय से परे की नदी कौन सी है? सतलुज नदी है दोस्तों। सतलुज नदी जो है ये हिमालय से परे की नदी है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित नदियों में से कौन सा एक विनाशक नदी कहलाती है? तो विनाशक नदी किसे कहा जाता है? कोसी नदी को कहते हैं। कोसी नदी को, जिसे बिहार का शोक भी कहा जाता है। अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी नदी बंगाल का शोक कहलाती है? बंगाल का शोक कहते हैं दामोदर नदी को। दामोदर नदी को बंगाल का शोक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तबा किसकी सहायक नदी है? तो तबा जो है दोस्तों ये किस नदी की सहायक नदी है? नर्मदा नदी की सहायक नदी है तबा। नर्मदा नदी की सहायक नदी है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी प्रारंभ में अरुण के नाम से जानी जाती थी? तो अरुण नदी किसे पहले कहा जाता था? चंबल नदी को कहते थे दोस्तों। चंबल नदी को पहले अरुण नदी के नाम से जाना जाता था, चंबल नदी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से किस नदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है? तो उड़ीसा का शोक किस नदी को कहते हैं? महानदी को कहते हैं दोस्तों। महानदी को उड़ीसा का शोक कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सी नदी भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है? भ्रंश द्रोणी से होकर नर्मदा नदी बहती है। नर्मदा नदी जो है ये भ्रंश द्रोणी से होकर बहती है। निम्नलिखित में से वो नदी कौन सी है जो एक बी भ्रंश घाटी से होकर बहती है? बी भ्रंश घाटी से होकर नर्मदा नदी बहती है। नर्मदा नदी जो है ये रिफ्ट वैली से होकर बहती है। तो राइट आंसर ऑप्शन बी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? गोदावरी नदी जो है ये प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। गोदावरी नदी प्रायद्वीपीय भारत की सबसे बड़ी नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से वो कौन सी नदी है जिसका उद्गम भारतीय राज्य क्षेत्र में नहीं है? तो भारतीय राज्य क्षेत्र में किस नदी का उद्गम नहीं होता है? घाघरा नदी है दोस्तों। घाघरा नदी है जिसका उद्गम कहाँ से होता है? तिब्बत मानसरोवर से घाघरा नदी का उद्गम होता है, जो कि भारत से बाहर है। निम्नलिखित में से वो नदी कौन सी है जिसका उद्गम भारतीय क्षेत्र में नहीं है? तो कौन सी नदी है जिसका उद्गम भारतीय क्षेत्र में नहीं होता है? तो ब्रह्मपुत्र नदी है जिसका उद्गम भारत में नहीं होता है। इसका भी उद्गम कहाँ पर होता है?
मानसरोवर तिब्बत से होता है। ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम कहाँ से होता है? मानसरोवर तिब्बत से होता है। मानसरोवर झील, मानसरोवर झील से, मानसरोवर झील से ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम होता है मानसरोवर झील से। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित नदियों में से किसका उद्गम भारत में नहीं है? भारत में दोस्तों सतलुज नदी का उद्गम नहीं है। तो कौन कौन सी नदियां हैं जिनका उद्गम भारत में नहीं है? सतलुज है, ब्रह्मपुत्र नदी है और इसके अलावा घाघरा नदी है जिसका उद्गम भारत में नहीं होता है। इनमें से कौन सी नदी मध्य प्रदेश से निकलती है और खंबात की खाड़ी में गिरती है? तो कौन सी नदी है जो मध्य प्रदेश से निकलती है और खंबात की खाड़ी में जाकर गिरती है? माही नदी है दोस्तों, माही नदी ये मध्य प्रदेश से निकलती है और खंबात की खाड़ी में जाकर गिरती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारत में तलछट को प्रवाहित करने वाली प्रमुख नदी कौन सी है? ब्रह्मपुत्र नदी है दोस्तों, ब्रह्मपुत्र नदी। राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से नदियों की लंबाई का सही अवरोही क्रम कौन सा है? नदियों की लंबाई के अनुसार नदियों का अवरोही क्रम कौन सा सही सा है? तो ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। गंगा जो है ये भारत की सबसे लंबी नदी है और गंगा नदी की जो कुल लंबाई है ये 2510 किलोमीटर है, 2510 किलोमीटर है गंगा नदी की कुल लंबाई। और दूसरी सबसे बड़ी नदी हो जाएगी भारत की ब्रह्मपुत्र नदी, तीसरी गोदावरी नदी और चौथी जो है ये नर्मदा नदी हो जाएगी भारत की, जो कि ऑप्शन डी जो है राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि भारत की बृहत्तम नदी कौन सी है? तो भारत की जो है बृहत्तम नदी, सबसे बड़ी नदी कौन सी है भारत की? तो आप सभी जानते हैं गंगा जो है ये भारत की सबसे बड़ी नदी है और गंगा नदी भारत की राष्ट्रीय नदी है। गंगा नदी जो है ये भारत की राष्ट्रीय नदी है, आप सभी जानते हैं गंगा नदी भारत की राष्ट्रीय नदी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा नदी को बांग्लादेश में किस नाम से जाना जाता है? बांग्लादेश में गंगा नदी को पद्मा के नाम से जानते हैं, पद्मा के नाम से गंगा नदी को बांग्लादेश में जाना जाता है। अगला क्वेश्चन है कि गंगा एवं ब्रह्मपुत्र की संयुक्त जलधारा किस नाम से जानी जाती है? गंगा और ब्रह्मपुत्र की संयुक्त संयुक्त जलधारा को मेघना के नाम से जानते हैं, मेघना के नाम से जाना जाता है। निम्नलिखित में से किस नदी के मुहाने पर डेल्टा नहीं बनता है? तो किस नदी के मुहाने पर डेल्टा नहीं बनता है? तापी नदी है दोस्तों, तापी नदी के मुहाने पर डेल्टा नहीं बनता है, तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? तो नर्मदा नदी है दोस्तों, नर्मदा नदी है जो दक्षिण भारत के पठारी प्रदेश को दो भागों में विभाजित करती है, नर्मदा नदी है। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस नदी को वृद्ध वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? वृद्ध गंगा कहते हैं दोस्तों गोदावरी नदी को, गोदावरी रिवर को वृद्ध गंगा यानी कि ओल्ड गंगा के नाम से जाना जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वैन गंगा या पेन गंगा किसकी सहायक नदियां हैं?
वैनगंगा और पैनगंगा जो हैं ये गोदावरी नदी की सहायक नदियां हैं, गोदावरी की सहायक नदियां हैं पैनगंगा और वैनगंगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की सबसे लंबी नदी जिसका उद्गम तथा मुहाना दोनों भारतीय क्षेत्र में स्थित हैं। तो भारत की कौन सी नदी है जो सबसे लंबी है और जिसका उद्गम और मुहाना भारत में स्थित है? तो भारत की एकमात्र नदी है दोस्तों गोदावरी नदी है, जिसका उद्गम भी भारत में होता है और इसका, इसका जो मुहाना है दोस्तों ये भी भारत में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कावेरी नदी जल विवाद मुख्यतः किन दो राज्यों के मध्य स्थित हैं? कर्नाटक और तमिलनाडु के मध्य दोस्तों, कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच कावेरी नदी जल विवाद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी कृष्णा नदी की सहायक नदी नहीं है? कृष्णा की सहायक नदी दोस्तों अमरावती नहीं है। अमरावती जो है ये कृष्णा की सहायक नदी नहीं है। कृष्णा की सहायक नदियां हैं मालप्रभा, घाटप्रभा और तुंगभद्रा जो है ये कृष्णा की सबसे महत्वपूर्ण सहायक नदी हैं। ये तीनों कृष्णा की सहायक नदियां हैं, लेकिन अमरावती जो है ये कृष्णा की सहायक नदियां नहीं, सहायक नदी नहीं है। तो राइट आंसर ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, लूनी नदी किस में गिरती है? लूनी नदी जो है ये गुजरात में कच्छ के रण में गिरती है, कच्छ के रण में गिरती है, गुजरात के कच्छ के रण में गिरती है लूनी नदी। नर्मदा नदी का अधिकांश भाग भारत के किस राज्य में बहता है? नर्मदा नदी का जो अधिकांश भाग है वो भारत के किस राज्य में बहता है? इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए मध्य प्रदेश जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। नर्मदा नदी का अधिकांश भाग जो है मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कहाँ भागीरथी तथा अलकनंदा मिलकर गंगा बन जाती हैं? देवप्रयाग में मिलती हैं दोस्तों, देवप्रयाग में भागीरथी और अलकनंदा मिलकर गंगा का निर्माण करती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य नहीं है? तो कौन सा कथन है जो सत्य नहीं है? ऑप्शन ए है महानदी का उद्गम छत्तीसगढ़ में होता है, ऑप्शन ए राइट है। गोदावरी नदी का उद्गम महाराष्ट्र में होता है, ऑप्शन बी भी राइट है दोस्तों, गोदावरी नदी जो है इसका उद्गम महाराष्ट्र में ही होता है। ऑप्शन सी है कि कावेरी नदी का उद्गम आंध्र प्रदेश में होता है, तो ऑप्शन सी जो है ये गलत हो जाएगा दोस्तों और यही हमारा राइट आंसर भी हो जाएगा। कावेरी नदी का जो उद्गम होता है ये कहाँ पर होता है? कर्नाटक में होता है दोस्तों, कर्नाटक में कावेरी नदी का उद्गम होता है और कावेरी नदी जल विवाद भी कर्नाटक और तमिलनाडु के बीच में स्थित है। ताप्ती नदी जो है इसका उद्गम मध्य प्रदेश में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सुंदरबन डेल्टा कौन सी नदी बनाती है? सुंदरबन डेल्टा जो है ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा अगर पूछा जाए कौन सा है तो सुंदरबन का डेल्टा जो कि भारत में स्थित है ये विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है और इसे गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां मिलकर बनाती हैं। और ये किस राज्य में स्थित है? पश्चिम बंगाल राज्य में स्थित है, जिसे गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियां मिलकर बनाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का उद्गम स्थान क्रमशः कौन सा है? तो गंगा नदी जो है इसका उद्गम होता है उत्तराखंड से, उत्तराखंड के गोमुख से गंगा गंगा नदी का उद्गम होता है उत्तराखंड के गोमुख से। और ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम होता है तिब्बत के मानसरोवर झील से।
मानसरोवर झील से तिब्बत के मानसरोवर झील से मानसरोवर झील से तिब्बत के मानसरोवर झील से ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम होता है और उत्तराखंड से उत्तराखंड से गंगा नदी का उद्गम होता है। तो राइट आंसर ऑप्शन ए हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, क्षिप्रा नदी निम्नलिखित में से किसकी सहायक नदी है? क्षिप्रा नदी जो है किसकी सहायक नदी है? तो राइट आंसर क्या हो जाएगा दोस्तों? ऑप्शन बी हो जाएगा। चंबल नदी की सहायक नदी है क्षिप्रा नदी जो है, ये चंबल नदी की सहायक नदी है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी नदी का उद्गम भारत में नहीं है? कौन सी नदी है जिसका उद्गम भारत में नहीं है? तो आप अभी पढ़ चुके हैं ब्रह्मपुत्र नदी जो है इसका उद्गम कहाँ से होता है? तिब्बत के मानसरोवर झील से होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है कि महानदी, नर्मदा तथा सोन नदियाँ कहाँ से निकलती हैं? महानदी, नर्मदा तथा सोन नदियाँ कहाँ से निकलती हैं? अमरकंटक की पहाड़ी से निकलती हैं। अमरकंटक की पहाड़ी से महानदी, नर्मदा नदी और सोन नदी निकलती हैं। तो राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा। दोस्तों आई होप कि आपको वीडियो पसंद है होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद है तो आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और इस वीडियो को शेयर भी करिएगा। और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑल पर क्लिक कर लीजिए ताकि हम जो भी वीडियो डालें उसके नोटिफिकेशन आप तक जरूर पहुंचें। और दोस्तों कमेंट करके बताइए कि आपको ये वीडियो कैसी लगी एंड कमेंट सेक्शन बताइए कि आपको ऐसी और भी वीडियो चाहिए तो हम ऐसी और भी वीडियो जरूर बनाएंगे। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।